Hello guys, welcome to my channel all about budgies and finches. तो आज हम बात करने वाले हैं कि जो africanlovebirds है या fischers जिसको बोलते हैं, उनको आप ब्रीड कैसे करें। तो इस वीडियो को भी आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैंने ये इन्फॉर्मेशन एक फॉरेनर से ली है। आप जो वीडियो में देख रहे हैं उन्हीं से मैंने ये सब इन्फॉर्मेशन ली कि वो ब्रीड कैसे करते हैं। तो इन, इनके तरीके ज़रा अलग है और एकदम एकदम मतलब लाइन से करते हैं एकदम। तो अगर आप ये, अगर आपको ये, अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया तो, तो फिर आपको कोई डाउट ही नहीं होगा, क्योंकि इसमें मैं सब बताने वाला हूँ कि एकदम स्टार्टिंग से कैसे ब्रीडिंग वो लोग लेते हैं, कैसे बर्ड्स को तैयार करते हैं ब्रीड करने के लिए, कैसे उनको पता चलेगा कि अभी ये ब्रीड करने वाले हैं, मेल फीमेल सब इसमें बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना, नहीं तो आप बड़े लॉस में चले जाएंगे, समझ गए। तो पहले हम लोग इससे बात करते हैं कि africanlovebird और fischers में मेल फीमेल कैसे पहचानते हैं। तो इन्होंने बोला कि ये लोग तो डीएनए करते हैं, तो अगर आपके पास समझो कोई मह-, महंगे बर्ड्स है, मतलब africanlovebirds में तीस हज़ार के रहते, एक लाख के रहते, तो जो इनके पास है तो वो उनको बोलते हैं कि डीएनए करो, या तो फिर आप हड्डी से ही पहचान सकते हैं, लेकिन डीएनए करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा महंगे बर्ड्स में। नहीं तो अगर डीएनए नहीं किया होगा, समझो आपसे कभी गलती हो गई होगी चेक करने के टाइम, तो आप फिर लॉस में आ सकते हैं। इसलिए उन्होंने बोला कि वो डीएनए करते हैं, लेकिन तो भी उन्होंने मुझे मेल फीमेल पहचानने का एक तरीका बताया, जो वो हड्डी से उनके चेक करते हैं। उनके है ना वेंट एरिया के अंदर हड्डी रहती है, तो ठीक से सुनना, मेल जो होता है ना मेल, उसका पॉइंटेड और क्लोज हड्डी रहती है, ऐसा दो हड्डी रहती है नुकीली और ऐसा दो चिपकी हुई रहती है मेल की हड्डी। और फीमेल होता है ना उसके सॉफ्ट होते हैं और ऐसा गैप होता है, मतलब ऐसा दो हड्डी होगी एकदम सुई जैसे, उस-, उसमें ना गैप होगा, वो फीमेल होती है। फिर उन्होंने ये भी बोला कि ये ना ज़्यादा डरते हैं, तो जब हम, हम लोग पकड़ते हैं ना उसकी हड्डी चेक करने, तो फीमेल डर के मारे ना खुद को जकड़ लेती है, एकदम टाइट होती है, जिससे ना वो हड्डी चिपक जाती है। तो इसमें आप ज़रा कंफ्यूज हो सकते हैं कि मेल कौन है फीमेल कौन है। तो उन्होंने बोला ये करते हो क्या ना उनके जो मुंह है ना वहाँ पे हवा मारते रहना कंटिन्यू, जिससे ना वो ज़रा उनका ध्यान भटक जाए और हड्डी अपना लूज छोड़े, जिससे आपको पता चलेगा कि वो फीमेल, अगर नहीं छोड़ रहे मतलब वो मेल ही होगा। ये सस्ते बर्ड्स में आप चेक कर सकते हैं, लेकिन बोला है महंगे बर्ड्स में डीएनए करो, डीएनए इतना कुछ महंगा भी नहीं आता है, सस्ता ही है। उसके बाद में ये मेल फीमेल चेक करने का उन्होंने बोला कि पेयरिंग, पेयरिंग कैसे करनी है आपको। तो आपको पता होगा इसमें दो लव बर्ड्स में दो होते हैं, एक नॉन रिंग होते हैं और एक रिंग वाले होते हैं। तो इन दोनों को आपको कभी नहीं मिलाना है। लोग समझते हैं हाइब्रिड हो जाएगा, लेकिन नहीं, हाइब्रिड निकलता है, लेकिन वो होता है म्यूल, म्यूल लव बर्ड्स निकलते हैं जो आगे जाके ब्रीडिंग नहीं कर सकते, बच्चे नहीं दे सकते, सिर्फ वही पैदा होएंगे, वो ब्रीड नहीं कर सकते। तो नॉन रिंग और रिंग वाले को कभी नहीं मिलाना है आपको, समझे।
उसके बाद में उन्होंने ये भी बोला कि पेयरिंग में ना आपको ऐसे करने हैं मतलब पर्सनाटा है ना, पर्सनाटा को पर्सनाटा से ही लगाना है, fischers को fischers से लगाना है, पीच फेस को पीच फेस से लगाना है, ऐसे ही मतलब fischers में पर्सनाटा में कोई दूसरा कलर का लो और उसको पर्सनाटा को पर्सनाटा से ही लगाओ ताकि अच्छे कलर मिले एकदम प्योर, ऐसा उन्होंने बोला। और पेयरिंग में उन्होंने बोला दो पेयरिंग होती है, एक नेचुरल पेयरिंग और एक फोर्स्ड पेयरिंग। नेचुरल पेयरिंग है ना वो बहुत जल्दी हो जाती है उन्होंने बोला, और फोर्स्ड पेयरिंग है वो ज़रा टाइम लेती है। तो नेचुरल पेयरिंग आपको पता होगा कैसे होती है, मतलब आपको है ना एक बहुत थोड़ा बड़ा केज लेना है जिसमें आपको पेयर्स छोड़ देने और फिर अपने आप में ही पेयर लगा देंगे, तो बहुत जल्दी लगा दें, उनको टाइम नहीं लगता, वो अपने आप सिलेक्ट कर देते और और आप वो जैसे वो सिलेक्ट कर देंगे, आप वो जो पेयर लगा हुआ रहता है ना वो चोच मिलाएगा, एक साथ बैठेगा, उनको पकड़ के ना आपको अलग करना है। जब अलग करके तो भी उनका देखना जेंडर, क्योंकि कभी कभी मेल मेल या फीमेल फीमेल भी लगा देते पेयर। और अगर फोर्स्ड पेयरिंग मतलब आपके आपको मर्जी का पेयर लगाना है, उन्होंने ये बोला कि नेचुरल पेयरिंग उतना फ़ायदेमंद नहीं है जितना फोर्स्ड पेयरिंग है, क्योंकि नेचुरल पेयरिंग है ना वो होती जल्दी है, लेकिन उसमें आप अपने मर्जी के बर्ड्स नहीं लगा सकते, मतलब अपने कलर्स नहीं निकाल सकते, और फोर्स्ड पेयरिंग आप अपने कलर लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना है, उन्होंने बोला कि मेल को अलग रखो और मतलब उसके बाजू में कोई दूसरा बर्ड होना नहीं चाहिए, एकदम दूर होगा तो चलेगा, लेकिन आपने देखा होगा ये जो इनके जो केजेस होते हैं ना उसमें पोर्शंस रहते हैं, पोर्शंस में भी है ना ऐसा लकड़ी का या फिर स्टील का वो लगाते हैं ताकि वो एक दूसरे को देख ना सके, सिर्फ ब्रीडिंग में उनका ध्यान हो। तो वैसे है ना आपको मेल को अकेला रखना है, समझे, मेल को है ना अकेला रखना है आपको, ताकि वो मतलब अकेला रख रख के, मैंने जैसे बजीज का तरीका बताया था वैसे ही इसका भी। उसके बाद में ना आपको जो फीमेल आपकी है वो ऐड करनी है, फीमेल उससे बड़ी नहीं होनी चाहिए, ये याद रखना, दोनों सेम एज के हो गया, फिर एक महीना छोटा होगा तो चलेगा। तो ऐसा आपको करना है पेयरिंग। पेयरिंग हो गया। इसके बाद जो बर्ड्स मोल्टिंग पे, उनको आपको ब्रीड पे नहीं रखना है, क्योंकि वो पहले से ही स्ट्रेस पे रहते हैं। तो अगर मोल्टिंग बर्ड्स को आप ब्रीड पे रखें तो और स्ट्रेस स्ट्रेस आ जाएगा, ज़्यादा स्ट्रेस के वजह से वो डिजीज़ हो सकता है उनको। तो जो मोल्टिंग वाले बर्ड्स हैं उनको ब्रीड पे मत रखना। अभी बात करते हैं, सब पेयरिंग हो गई, कौन से बर्ड ब्रीड करने आपको पता चल गया। इनकी ब्रीडिंग एज क्या है, तो ब्रीडिंग एज इन्होंने बोला कि एक साल, एक साल या दस महीने ऐसा उन्होंने बोला, लेकिन एक साल ज़्यादा उन्होंने अच्छा बोला। वो बोला कि अगर कुछ कुछ लोग हैं जो आठ या सात नौ महीने में ब्रीड करते हैं, लेकिन तब वो मैच्योर नहीं होते, जिसके वजह से इनफर्टाइल एग देते हैं, या फिर फीमेल कभी कभी अपने अंडे को मारती है, बच्चों को मारती है, और अगर इसको आदत लग गई तो फिर आगे ब्रीड में वैसी करेगी। तो उन्होंने बोला कि एक साल के बाद ही वो ब्रीड लेते हैं, तो ऐसे आपको एक साल के बाद ही ब्रीड लेना है।
इसके बाद ब्रीड लेने से पहले उन्होंने बोला कि अपने बर्ड्स को डीवॉर्मिंग ज़रूर करवाए। अगर आप मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं डीवॉर्मिंग तो उन्होंने बोला कि आप बदलते रहे मेडिसिन क्योंकि जो उनके अंदर के जो पैरासाइट्स थे ना पेट के, वो इतने फिर स्ट्रांग बन जाते हैं। अगर आप एक ही मेडिसिन यूज़ करेंगे ना तो वो स्ट्रांग बन जाते हैं ताकि उस मेडिसिन का उन पर कोई असर ना हो। इसलिए हर साल बदलते रहिए अपना जो, उनका जो आपने देते हैं डीवॉर्मिंग के लिए मेडिसिन या फिर नेचुरल इस्तेमाल कर सकते हैं। नेचुरल में कुछ बदलने की ज़रूरत नहीं है बोला। उसके बाद ब्रीड करवाने से पहले मैं आपको बोल रहा हूँ क्या क्या लेना है। कैल्शियम आपको कैल्शियम सप्लीमेंट देना है, कटल बॉल देना है, मल्टीविटामिन्स में उन्होंने बोला सेलेनियम बहुत ज़रूरी है, आप कौन से मल्टीविटामिन दे रहे हैं ना उसमें सेलेनियम होना चाहिए ताकि उनका जो फर्टिलिटी है ना वो बढ़ा सके, और विटामिन ई है उससे भी फर्टिलिटी बढ़ती है, और विटामिन डी थ्री ये सब ज़्यादा ज़रूरी होने चाहिए, मतलब एसेंशियल मतलब ये होने ही चाहिए, और बाकी के विटामिन विटामिन भी होने चाहिए, ऐसा है। और फिर उन्होंने बोला कि केज इतना बड़ा लो, मैंने जैसा बोला था कि जिसमें वो उड़ सके, अपने पंख को यूज़ कर सके, ऐसा इतना बड़ा केज लो। और उसके बाद में ना केज को उन्होंने बोला कि ऐसा कुछ थोड़ा हायर, मतलब वो थोड़े ऊंची जगह पे उन केज को रखो, या फिर ज़मीन पे तो मत रखना इतना बोला, क्योंकि अगर वो ज़मीन पे रहते हैं तो वो इतना मतलब सेफ फील नहीं करते, जिससे वो फिर से डिस्टर्ब होते हैं और स्ट्रेस पे चले जाते हैं, और फिर वो स्ट्रेस बर्ड कभी ब्रीड नहीं करते, याद रखना। उसके बाद उन्होंने बोला कि वो ब्रीड समर सीजन में नहीं लेते, मतलब वो नहीं लेते अगर आप टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि सम एक घोंसला बनाते हैं तो इनके अंदर का जो रहता है ना अपना जो नेस्ट बॉक्स के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो बहुत हाई होता है, तो गर्मी के टाइम में ना फीमेल भी नहीं बैठती है, बच्चे भी वैसे ही मर जाते हैं, तो इसलिए ना आप इनको समर सीजन में आपको ब्रीड नहीं लेनी है इनसे। ये हो गया। उसके बाद में इनके ब्रीडिंग कंडीशन के बारे में मैंने बताया कि जब ब्रीडिंग कंडीशन होती है ना, फीमेल फीमेल अपने पंख फैलाती है और मेल उसके ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है, ये उन्होंने बताया ये ब्रीडिंग कंडीशन। और ब्रीडिंग कंडीशन में अगर आपको लाना है तो उन्होंने बोला कि इसको हाई प्रोटीन फूड देना चाहिए, जैसे कि सनफ्लावर हो गए, सेफ्लावर सीड हो गए, कैनरी सीड हो गए, ये सब हाई प्रोटीन है। लेकिन ये भी याद रखना कि ये ज़्यादा फैट भी कंटेन करते हैं, जिससे इनको चर्बी लग सकती है, जिसको वो कुछ सफोला बोलते हैं वो लोग। तो उन्होंने बोला सपोला बोलते हैं वो लोग, वो लोग हाँ। तो उन्होंने बोला कि ज़्यादा भी मत देना, थोड़ा सा ही देना, ऐसा उन्होंने बोला ये दाने, जिससे वो ब्रीडिंग कंडीशन में आ जाए। उसके बाद नेस्ट बॉक्स उन्होंने बोला ज़रा बड़ा लगाने के लिए, क्योंकि ये घोंसला वाला नेस्टिंग करते तो वैसे फिर और कम हो जाते साइज़, तो इसलिए नेस्ट बॉक्स ज़रा बड़ा ही लगाए। उसका बाद नेस्टिंग मटेरियल में ना आप कौन से भी घास आप जो यूज़ कर सकते हो, उन्होंने बोला सबके अलग अलग होता है, लेकिन उन्होंने बोला कि उसके अंदर ना नीम लीव्स उनको दे या फिर लेमन ग्रास, ये दोनों में से उनको एक दे, ताकि है ना नेस्टिंग के अंदर जो चींटियाँ या कीड़े आते हैं ना वो नहीं आ सके, तो ये भी उनको दे ताकि वो अपने नेस्टिंग में डाल दे नीम लीव्स या फिर लेमन ग्रास।
उसके बाद में उन्होंने बोला कि सब नेस्ट बॉक्स लगाने का नेस्टिंग करने के बाद उन्होंने बोला कि फीमेल नेस्टिंग करती है, मेल उतने नहीं करते। फिर बाद में ना वो मेट कर देंगे। मेटिंग के दस दिन के बाद फीमेल अंडे दे देगी। अंडे दे देगी। उसके बाद में आप एग कैंडलिंग कर सकते हैं अगर आपको करना है तो। उन्होंने बोला कि हाथ टच मत करना अगर आप जो नए कैंडल्स निकले एग कैंडलिंग के, जो लाइट रहती है, जो आप सिर्फ़ नेस्ट बॉक्स में उस लाइट को डालने का फिर आप वैसे आप चेक कर सकते हैं नए निकले अभी अभी, या फिर आप चम्मच से निकाल सकते हैं एग्स को। उन्होंने बोला कि अगर उनको ह्यूमन सेंट आ गए ना अपने अंडे से, ह्यूमन का जो सेंट रहता है या फिर स्मेल रहता है, वो अगर उनको अपने अंडे से आएगी ना तो अपने अंडे फेंक देते हैं या फिर उस पर बैठते नहीं है। तो आप इस इसका ज़रा ध्यान रखना है, ऐसा उन्होंने बोला। उसको और उन्होंने बोला कि ये भी बोला कि ये तीन से छः अंडे देते हैं हर एक क्लच में, तीन से छः अंडे का इनका रेशियो है। और इक्कीस दिन के बाद इनके जो एग है वो हैच हो जाएँगे। एग हैच हो जाएगा, एग हैच होने के बाद आपको इनको ये देना है, सॉफ्ट फ़ूड देना है, जिसकी एग फ़ूड और मक्का ये तो वो देती है उन्होंने बोला, तो ये भी आपको देना है। उसके बाद उन्होंने बोला कि दो वीक्स के बाद, मतलब दो हफ्तों के बाद है ना, वो उनके जो पैर होते हैं ना उसके अंदर बैंड्स डालते हैं। आप डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं डालना है नहीं भी डाल सकते, लेकिन जो उन्होंने बोला कि उनके लिए अच्छा होता है क्योंकि वो सब महँगे बर्ड्स ही ब्रीड करते हैं, तो उनको पता चलता है कि इसके पेरेंट्स कौन है, इसका मतलब ये किसका स्प्लिट है, सब उनको पता चलता है, इसलिए वो बैंड्स डालते हैं दो हफ्तों के बाद बच्चे निकलने के। उसके बाद ये सब उन्होंने बताया और, और उन्होंने बोला कि लव बर्ड्स है ना पूरे साल ब्रीड कर सकते हैं, ये भी बोला। लेकिन तो भी उन्होंने बोला कि उनको वो हर तीन क्लच के बाद उसको रेस्ट देते हैं, मतलब ब्रीड तो पूरे साल कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने बोला कि आप उनको तीन क्लच के बाद रेस्ट दें ताकि वो स्ट्रेस में ना रहे, क्योंकि ज़्यादा ब्रीड करने से उन्होंने बोला कि स्ट्रेस में आ जाते हैं और स्ट्रेस में आ गए तो फिर ब्रीड नहीं करेंगे या फिर मर भी सकते हैं, तो इसलिए आप उनको ज़रा रेस्ट दें तीन क्लच के बाद, उन्होंने बोला ऐसा। तो ऐसा ये पूरा लव बर्ड का ब्रीडिंग साइकिल। तो इतना इन्फॉर्मेशन आपको किसने नहीं दिया होगा, ये मैंने पूरा एक वो एक ब्रीडर से कैसे तो लिया, आधा घंटा तो उसमें गया मेरा लेने में। तो इस वीडियो को पूरा लाइक करना, और आपने देखा है तो आपको लाइक करना ही पड़ेगा अभी, और कमेंट भी करना अगर आपको कोई डाउट है। ये lovebirds के ऊपर मैं और डालने वाला हूँ, africanlovebirds के ऊपर वीडियोस, उसके बाद में ब्रीडिंग प्रॉब्लम्स के ऊपर वीडियो होगा, और उसके बाद में आपको इसको सब्सक्राइब करना है, चैनल को सब्सक्राइब इतना ज़ोर से दबाओ कि दो बार सब्सक्राइब हो जाए, मजाक कर रहा हूँ, लेकिन सब्सक्राइब करो चैनल को। और अगर मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आपको कोई डाउट है तो आप वहाँ से मुझे नंबर ले सकते हैं, मुझे कांटेक्ट करके मैसेज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि अगर आपको कौन सा डाउट है। अगर आपको बर्ड सेल करने खरीदने हैं तो भी आप मुझे बोल सकते हैं, यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगी। Okay, so thank you for watching, bye bye.